चलिए आज में बहुत ही जट पट और बहुत एजी रेस्पी बैगन फ्राइग करने जारी हूं जो बहुत एजी तरीके से तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके लिए बता दू आपको यह हमने बैगन लिया है वंडवेगन जिसे हमने गोल-गोल स्लाइस में काट लिया है ना पर यह लसन और रद्रक है कदुकस क्या हुआ एक चम्मच लाल सुखी मिर्च है पॉडर है धनिया पॉडर एक चमच है हल्दी पॉडर अधा चमच है दो चमच बेसन है और एक छोड़ी चमच नमक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं से बनाना इसके लिए सबसे पहले हमें इन सब को मिक्स करना है हम इन सब को मिक्स कर लेंगे अच्छे तरीके से और अब हम इसमें हलका हलका सा पानी आड़ करेंगे ज्यादा पानी हमें नहीं एड़ करना है बहुत हलका हलका सा पानी आड़ करना है बस हमने इन सब को मिक्स कर लिया है इस तरीके से हमने इन सब को mix कर लिया और अब हम जो हमने यह मसाले mix किया हैं वो हम इन सब sliceों में इस तरीके से लगाते हुए इस तरीके से हम सारे sliceों में लगाएंगे यही मसाले दोनों साइड हम इस तरीके से लगा लगा कर इससे साइड कर लेंगे फिर इसी तरीके से हम वन साइड करने के बाद देन पलट कर दूसरे साइड भी इस तरीके से हम यह मसाले बस हलका हलका इसमें इसे रफ करना है और इस तरीके से हम सारे स्लाइस में लगा लेंगे का यह लिए देकिन तरीके से सादे लगा लिए दोनों साइड और अब पकाएंगे जो पाइन चलिए हम स्टाट करते हैं हम यह पाइन चाहिए है और लुट भी जो चम्माच निया और यहाँ वाला स्लाइस क्यार बृच्फ में लिएपाईट करना है चाहनम भालया थ्रश करें औरienced Ober के बरेंगे अच्छे सर तेल चालों तरफ पहला देंगे और इसे हम घीमि आज पर पकने देंगे जैसे ही एक साइड गोल्डन गांड हो जागा दिन हम दूसी सर पलट लें तो फेंज यह देखी अब हम इसे पलट का चेक कर लेंगे कि एक साइड गोल्डन गांड हुआ है यह नहीं तो आप देखनें इसे हो चुका है इस तरीके से हम साइड पलर लेंगे के बार हम इसे अच्छे से इस तरीके सी हल्का सा पूछ करते जिए तैन उम दवाएंगे और इसमें हम अगर आप थोड़ा पोईली घाते हूं तो इसमें हल्का सा आजा थोड़ी जममच तेल आप एड क तरह सकते हैं इस तरीके से तरीके से भिला है जिसे तेल अच्छे सेब मिल जाए और इस तरीके से करने के बार देखिए हमारा यह बहुत अच्छी तरीके से वान साई ताहू चुका है अब हम इसे हाप मिनद के लिए धीमियाज पर धाकर पकाने हैं तो फ्रेंट यह देखे हैं हाप मिनद हो चुका है और अब हम अच्छा लेए और इसे हम एक वार अच्छी से फिला कर पलट कर चेक कर लेंगे कि दूर्शे साइड हुआ है नहीं तो यह आप देखने हैं दूर अब हम इसे निकाल लेंगे प्लेट में तो फ्रेंट यह देखे बहुत ही जटपत और बहुत ही कम समय में रिडी हो गया है हमने यहां पर हरी मिर्च और धनिया पता से से डेपोरेट कर दिया है तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करें सेर कर और हमारी और भी ऐसी सिंपल एंड टेस्टी रस्पी देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राब जरूर करें धन्यवाद